Hi guys, Assalamu alaikum. Welcome back to BeautyBeastPie. How are you doing? Thank you so much guys, आप मुझे इतना सपोर्ट करते हैं और मेरी वीडियोस को इतना पसंद करते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में मैं अमेज़न ओरिजिनल की horror film chhorii को एक्सप्लेन करूंगी। इस फिल्म के क्रिएटर हैं Vishal Furia. इस फिल्म की मेन lead role हैं Nushrratt Bharuccha. Chhorii movie remake है 2017 Marathi मूवी Lapachhapi की। अमेज़न ओरिजिनल मूवी chhorii की कहानी एक दिलचस्प मौजू पर बात करती है। एक प्रेग्नेंट औरत Sakshi हॉन्ट हो जाती है एक चुड़ैल और तीन बच्चों के भूत से। इनका बस Sakshi से यही कहना था कि Sakshi अपने होने वाले बच्चे को इन चारों पर कुर्बान कर दे। गाइस की वीडियो आखिर तक देखिएगा क्योंकि वीडियो के लास्ट में असल कहानी का पता चलता है कि आखिरकार Sakshi के साथ हुआ क्या था। गाइस इस वीडियो में स्पॉयलर्स हैं। Chhori AmazonOriginal movie पर रिलीज हुई 26 नवंबर 2021 में। IMDb पर chhorii movie को मिले हैं 7.3 स्टार्स आउट ऑफ 10। गाइस अगर आपने BeautyBeastPie को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो आने की अपडेट आपको मिल जाए। Okay guys, let's start explain the movie. Movie इस सीन पर शुरू होती है। एक प्रेग्नेंट औरत गन्ने के खेत में अपनी जान बचाने के लिए भाग रही होती है। अचानक कोई फोर्स उसे अपने बच्चे को मारने का कहती है। सीन वहां से कट होकर शहर की तरफ चला जाता है। हमें दिखाते हैं एक प्रेग्नेंट औरत Sakshi. Sakshi एक एनजीओ में काम करती थी और Sakshi का हस्बैंड था हेमंत। एक रात हेमंत को कुछ गुंडे घर में घुसकर मारते हैं क्योंकि हेमंत ने काफ़ी बड़ी रकम लोन ली होती है बिजनेस करने के लिए, लेकिन रकम के सारे पैसे डूब जाते हैं और अब लैंडर हेमंत और Sakshi की जान के पीछे पड़ा हुआ था। हेमंत को Sakshi और अपने होने वाले बच्चे को सेव करना था, इसीलिए ये दोनों अपने ड्राइवर कजला के गांव में छुपने का फैसला करते हैं। ये गांव पूरे गन्ने की फसल से भरा हुआ था और शहर से 300 किलोमीटर दूर था। गांव में सिर्फ कजला की फैमिली रहा करती थी और उस गांव में सिर्फ चार ही घर थे। Sakshi और हेमंत की मुलाकात होती है कजला की वाइफ देवी से। देवी एक दकियानूसी औरत थी, मतलब छोटे सोच वाली। कुछ दिन गांव में गुजारने के बाद हेमंत को शहर जाना पड़ता है क्योंकि उसे लोन चुकाने का जरिया मिल गया था और Sakshi देवी के पास ही रहती है गांव में। अब Sakshi का देवी के साथ अच्छा बॉन्ड हो गया था क्योंकि देवी Sakshi की देखभाल अच्छे से कर रही थी। एक दिन Sakshi की मुलाकात होती है देवी के बड़े बेटे राजबीर की बीवी रानी से।
रानी वही औरत थी जिसे फिल्म के शुरू सीन में दिखाया गया था। Sakshi देखती है रानी के पेट पर चीरने का निशान था। इस बात की वजह देवी Sakshi को बताती है, एक दिन रानी खेत में गई, वहाँ गिर गई, जिसकी वजह से उसका बच्चा पेट में ही मर गया। इसीलिए देवी ने उसकी जान बचाने के लिए बच्चे को पेट से बाहर निकाला, इसीलिए उसके पेट पर निशान है। उसी रात Sakshi को तीन बच्चे मुस्तकिल सता रहे होते हैं। Sakshi बच्चों के एनजीओ में काम करती थी, इसीलिए उसे बच्चों से प्यार था। अब वो भी इन बच्चों पर अट्रैक्ट हो रही थी। जब इस बात का देवी को पता चलता है, वो Sakshi को उन बच्चों से दूर रहने का कहती है, लेकिन Sakshi उसकी बात नहीं मानती और वो उन बच्चों से बात करना चाहती थी। देवी अब तंग हो रही थी क्योंकि Sakshi उसकी बातें नहीं मान रही थी, इसीलिए वो अब Sakshi को धमकाना शुरू हो जाती है। अब चीज़ें ख़राब होती जा रही थी देवी और Sakshi के बीच में। एक रात हेमंत गांव वापस आ जाता है। Sakshi पैनिक होकर हेमंत को इस गांव से वापस जाने का कहती है। जब ये दोनों आधी रात को गांव से जा रहे होते हैं, देवी और कजला इन दोनों पर हमला कर देते हैं। Sakshi को गांव की औरतों का लिबास पहनाया जाता है और उस पर कुछ रिचुअल की जा रही थी। रिचुअल के बाद देवी Sakshi को रूम में बेड से बांध देती है। Sakshi अपने होशो हवास में नहीं थी। देवी का कहना था Sakshi को अब से तीन दिन और इस जगह पर गुजारने होंगे सुनैनी के साथ। देवी का कहना था सुनैनी देवी के देवर की बीवी थी और वो एक डायन भी थी। जब सुनैनी प्रेग्नेंट हुई, उसने देवी के तीन छोटे बच्चों पर अपना इख्तियार कर लिया था। वो तीनों पूरा दिन सुनैनी के साथ खेलते रहते थे और पूरा वक्त अपना सुनैनी के साथ गुजारते थे। लेकिन एक दिन देवी ने अपने देवर से सुनैनी की शिकायत की और उसका हस्बैंड सुनैनी को मारने के लिए खेत में भागा, लेकिन उसने अपने हस्बैंड को मार दिया और साथ ही साथ देवी के तीनों बच्चों को भी कुएं में फेंक दिया और आखिर में उसने अपने पेट में छुरा घोंप के खुद की जान ले ली। उस दिन के बाद से सुनैनी की रूह देवी की फैमिली पर cursed बनकर आ गई है और इस cursed की वजह से उनकी फैमिली की नस्ल आगे नहीं बढ़ सकती। देवी का ये भी कहना था कि अगले तीन दिन तक Sakshi जो भी देखेगी वो सब Sakshi का वहम होगा और Sakshi वो गाना ना गाए जो सुनैनी गाती थी। जैसे ही सुबह होती है, Sakshi देवी, सुनैनी और इस गन्ने के खेत से भागना चाहती थी। रात आ जाती है और Sakshi लंबे लंबे गन्ने के खेत में बाहर जाने का रास्ता ढूंढ रही होती है, लेकिन वो हर बार नाकाम हो रही थी। आखिरकार वो वापस गांव के घर में चली जाती है। Okay guys, let's start explain the ending. Movie के आखिर में सुनैनी रिवील करती है देवी ने सुनैनी को अपने पेट काटने के लिए कहा क्योंकि सुनैनी की बेटी होने वाली थी। जब सुनैनी ने मना किया, देवी ने उसे जिंदा जला दिया। इस तरह सुनैनी की बेटी पैदा हो गई और देवी और राजबीर ने मिलकर सुनैनी की बेटी को कुएं में फेंक दिया। उसके बाद सुनैनी भी कुएं में कूद गई अपनी बेटी को सेव करने के लिए और उसके बाद देवी के तीनों छोटे लड़के सुनैनी के पीछे कुएं में कूद गए सुनैनी और उसकी छोटी बच्ची को सेव करने के लिए। देवी और गांव वालों की यही रिचुअल थी कि ये सब अपनी बच्चियों को मार देते थे इस गांव की फसल को अच्छा करने के लिए। Sakshi ने तीन दिन सही से गुजार लिए थे और सुनैनी का cursed इस गांव से हट गया था। इस तीन दिन में Sakshi को सारा सच मालूम पड़ चुका था। मूवी के आखिरी लम्हात में सुनैनी Sakshi को अपने कंट्रोल में करती है, जिससे Sakshi अपनी बेटी को मार दे। लेकिन Sakshi सुनैनी से वादा करती है कि वो सुनैनी का सच सबके सामने लेकर आएगी। सुनैनी ने राजबीर की दो बीवियों को अपनी कहानी बताई थी, लेकिन उन्होंने सुनैनी के लिए आवाज़ उठाई तो देवी और राजबीर ने उन्हें मार दिया। रानी इसलिए बच गई क्योंकि उसने वादा किया था कि वो किसी से सच नहीं कहेगी। गांव के घर में वापस आने के बाद Sakshi सुनैनी से तीन दिन तक बचती रही थी और ये कर्ज भी ख़त्म हो गया था। सुबह देवी, कजला और हेमंत Sakshi के पास आते हैं। हेमंत Sakshi को इस गांव से जाने के लिए कहता है, लेकिन Sakshi का कहना था कि जब तक वो सारे किरदार से पर्दा ना हटा ले, जब तक वो गांव से नहीं जाएगी। Sakshi रिवील करती है हेमंत ही राजबीर है जिसने अपनी दोनों बीवियों को मार दिया था। राजबीर Sakshi को मारने की कोशिश करता है, लेकिन सुनैनी ने Sakshi को एक छुरी दी थी सबसे बचने के लिए। Sakshi छुरी को ज़मीन पर फेंकती है और गांव से बाहर जा रही होती है। राजबीर Sakshi पर हमला करता है, लेकिन रानी राजबीर को कुल्हाड़ी से मार देती है। Sakshi गन्ने के खेत वाले मेज में से निकल ही रही होती है, लेकिन तीनों बच्चों का भूत Sakshi को बाहर का रास्ता दिखाते हैं। Sakshi जा रही होती है और पीछे से रानी आती है और उसकी शर्ट पर खून था और वो Sakshi के साथ चली जाती है। गाइस, इस मूवी का प्लॉट अभी कुछ गांव के रिचुअल पर सेट किया है जहां लड़कियों को मार दिया जाता है। ये मूवी हॉरर ज़रूर थी, लेकिन ये टॉपिक इस मूवी से ज़्यादा हॉरर था। गाइस, मैं कुछ थ्योरीज की बात करूंगी जो वाकई राजबीर के ये रिचुअल प्लान को सही साबित कर रही हैं। पहली थ्योरी में जब Sakshi और हेमंत यानी राजबीर गांव के लिए जा रहे होते हैं तो आधे रास्ते में Sakshi की आंख लग जाती है और वो सो जाती है और गांव पहुंचने के बाद राजबीर बताता है कि Sakshi पूरे रास्ते में सोकर आई है। ऐसा हो सकता था कि राजबीर ने Sakshi के पानी में नींद की गोलियां मिला दी हों, क्योंकि अगर Sakshi जागी रहती तो रास्ता उसे याद होता और Sakshi फिर आराम से वहां से भाग सकती थी।
दूसरी थ्योरी ये हो सकती है, जब राजबीर और Sakshi गन्ने के खेत में रास्ता भटक जाते हैं तो राजबीर Sakshi को अकेला छोड़कर रास्ता ढूंढने के लिए चला जाता है, जबकि उसे मालूम था कि Sakshi प्रेग्नेंट है। और जब Sakshi गांव के घर पहुंचती है, राजबीर वहीं मौजूद होता है और उसका कहना था कि वो Sakshi को ही ढूंढ रहा था। अगर वो Sakshi को ढूंढ रहा था तो गांव के घर में क्या कर रहा था? तीसरी थ्योरी ये हो सकती है, Sakshi देवी से खुश नहीं थी और वो जाना चाहती थी इस गांव से। अब राजबीर और देवी का मकसद ऐसे अधूरा रह सकता था, इसीलिए देवी ने Sakshi के साथ अच्छा सलूक किया जिससे वो इस गांव में रह जाएगी, और वो रह भी गई। गाइस अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़ एंड लव एंड पीस।